Hello and welcome back to your channel knowledge with CK. हम लोग पढ़ रहे थे मेवाड़ वंश। हमने पढ़ा था कि मेवाड़ वंश की स्थापना किसने की? Bappa Rawal ने की, जिनके पिताजी का नाम था नागादित्य जी, जो हारित ऋषि के पास पले बड़े थे। हमने ये भी पढ़ा कि Bappa Rawal ने मान मौर्य को पराजित कर कर गुहिल वंश की स्थापना की, गुहिल वंश की स्थापना की थी। इनके टाइम पीरियड में सोने के सिक्के भी चलाए गए थे, जिसके ऊपर कामधेनु यानी कि गाय की, एक शिवलिंग की, उगते हुए सूरज की और स्वयं कालभोज, जो कि इनका एक निकनेम है, इनका एक उपनाम है, या फिर ये कह दूं मैं कि इनको उपाधि दी गई है, ऐसा श्यामल दास जी ने कहा है। कालभोज की पूजा करते हुए की मूर्ति है उस सिक्के के ऊपर। इसके अलावा Bappa Rawal ने नागदा को अपनी राजधानी बनाया था, ये हमने पढ़ा था। और कैलाशपुरी में एकलिंग जी महादेव मंदिर की स्थापना की थी। मेवाड़ वंश अपने आप को एकलिंग जी का दीवान मानता है। कहने का मतलब ये है कि ये वंश मानता है कि राजा कौन है, एकलिंग जी है, और हम लोग क्या हैं, उनके दीवान हैं। आज के ट्यूटोरियल में हम Bappa Rawal के बाद में जो वंशज हुए थे उनके बारे में पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Bappa Rawal के वंशज अलट ने आहड़ को अपनी राजधानी बनाया था और इन्होंने सबसे पहले नौकरशाही का गठन भी किया गया था। ये बात पूछी जा चुकी है एग्जाम में कि सबसे पहले मेवाड़ वंश में नौकरशाही का गठन किसने किया, तो अलट ने किया। और अलट ने क्या किया, अलट ने हुण राजकुमारी, हुण राजकुमारी हरिया देवी, नाम याद रखिएगा, पूछा जा चुका है, हरिया देवी, इनसे विवाह किया था। विवाह स्पेशल इसलिए है क्योंकि यह जाति बाहर की है, यानी कि भारत से बाहर की है, तो एक तरह से देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय विवाह है, इसी कारण ये ज़रा स्पेशल हो जाता है। उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं रण सिंह जी के पुत्र क्षेम सिंह के बारे में। रण सिंह जी के दो पुत्र हुए थे, एक का नाम क्षेम सिंह और एक का नाम राहप। क्षेम सिंह जी ने रावल शाखा को जन्म दिया और राहप ने क्योंकि सिसोदा गांव को अपना ठिकाना बनाया तो ये लोग क्या कहलाए, सिसोदिया वंश कहलाए। है गुहिल वंशी, लेकिन यहाँ आकर हम दो शाखाओं में इसे बांट देते हैं। एक शाखा तो है रावल शाखा और एक है राहप के सिसोदिया वंश, यानी कि जिसे हम बाद में पढ़ेंगे राणा शाखा के नाम से। अभी तक हम जो पढ़ेंगे उन्हें रावल के नाम से पढ़ा जाएगा, रावल क्षेम सिंह, ठीक है। उसके बाद जब हम पढ़ेंगे तो राणा शाखा को पढ़ेंगे। अभी हम बात करते हैं इस वंश की, क्षेम सिंह जी की रावल शाखा की। इसके बारे में क्या है, क्षेम सिंह जी के समय में ही इनके पुत्र सावन सिंह, जिन पे ग्यारह सौ बहत्तर में मेवाड़ के ही पड़ोसी यानी कि नाडोल के चौहान कीर्तिपाल ने हमला कर दिया और मेवाड़ राज्य उनसे छीन लिया। तब सावन सिंह जी ने बांगड़ में अपना राज्य बनाया। वांगड़, बांगड़ नहीं सॉरी वांगड़, जो डूंगरपुर और बांसवाड़ा वाला बांसवाड़ा वाला एरिया है उसे वांगड़ एरिया कहा जाता है। सावन सिंह जी जो हैं पृथ्वीराज चौहान तृतीय के टाइम के हैं और इन्होंने भी तराइन के युद्ध में भाग लिया था। तराइन का द्वितीय युद्ध जो हुआ था 1192 में, उसमें इन्होंने भी भाग लिया था और ये वीर गति को प्राप्त हुए थे। पृथ्वी सिंह जी की छोटी बहन प्रथा से इनका विवाह भी हुआ था। शेम सिंह जी के छोटे पुत्र यानी कि कुमार सिंह ने कीर्तिपाल को 1179 ईस्वी में पराजित किया और मेवाड़ पर पुनः अधिकार कर लिया। कुमार सिंह जी का ही वंशज जैत्र सिंह रावल जैता सुल्तान शमसुद्दीन यानी कि इल्तुतमिश ने नागदा पर आक्रमण किया था। आक्रमण का समय था 1234। इस टाइम पीरियड में नागदा को काफ़ी नुकसान हुआ था और जैत्र सिंह ने क्या किया, मेवाड़ की राजधानी किसको बना दिया, चित्तौड़ को बना दिया। देखिए, मेवाड़ की राजधानी Bappa Rawal ने बनाई थी नागदा, अलठ ने बनाई थी आहड़, आहड़, और जैता जैत्र सिंह जी ने इन्होंने बनाई थी कौन सी, चित्तौड़। अब आने वाले टाइम पीरियड में मेवाड़ की राजधानी के रूप में हम लोग चित्तौड़ को ही पढ़ेंगे। आगे जाके एक दो जगह और चेंज होगी, देखेंगे किसके कार्यकाल में ये चेंज हो रही है, किसके शासन में ये चेंज हो रही है। आगे पढ़ते हैं हम लोग। जैत्र सिंह के पुत्र तेज सिंह, इनके टाइम पीरियड में एक अभिलेख और जो श्रावक जिसे कह दो वो बहुत ही फेमस है, प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी। ये क्वेश्चन एक बार नहीं कई बार पूछा जा चुका है कि ये पुस्तक किसके टाइम पीरियड की है, यानी कि किसके शासनकाल की है, तेज सिंह जी के शासनकाल की है। इन्होंने स्वयं को परम भट्टारक और महाजा महाराजाधिराज परमेश्वर के विरुद्ध से विभूषित भी किया था, यानी कि इन्होंने अपने आप को एज अ परम भट्टारक की उपाधि दी थी और महाराजाधिराज परमेश्वर की उपाधि भी दी थी। इनके शासनकाल में भी बलबन से संघर्ष हुआ था। फ्रेंड्स, ये वो वंश है जिसकी एक पीढ़ी नहीं, जिसका एक राजा नहीं, बल्कि सालों तक ये लोग लड़े हैं अपने आप को स्वतंत्र रखने के लिए, लेकिन कभी किसी की गुलामी स्वीकार नहीं की। इसीलिए पूरे विश्व में यह इतिहास बहुत ही गौरवशाली बन जाता है कि सारी ज़िंदगी ये लोग लड़े रहे, हर राजा लड़ा है इस वंश का किसी न किसी से, लेकिन गुलामी किसी की भी स्वीकार नहीं की। इधर उधर घूम लिए, दूसरी जगह जाके रह लिए, वापस कम बैक किया, वापस हासिल भी की अपनी सत्ता, लेकिन गुलामी कभी स्वीकार नहीं की। इसीलिए ये वंश अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसीलिए इसका इतिहास पूरे वर्ल्ड का गौरवशाली इतिहास कहलाता है। ये गौरवशाली इसीलिए है क्योंकि जितने भी फ्रीडम फाइटर्स थे वो इस वंश के हर राजा में ये फ्रीडम फाइटर का गुण कूट कूट के भरा था। हर राजा लड़ा है अपनी आज़ादी के लिए। आगे पढ़ते हैं हम लोग समर सिंह के टाइम पीरियड को। समर सिंह का टाइम पीरियड आपको दिया हुआ है 1267 टू 1302। समर सिंह के समय में हमीर ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था। समर सिंह का मुकाबला बलबन के सेनापति से भी हुआ था और इसके बारे में आपको कहाँ से जानकारी मिलती है? आबू के अभिलेखों से इसके बारे में जानकारी मिलती है। और इस संघर्ष का समय भी आपको क्या ज्ञात होता है? बारह सौ पिचासी। समर सिंह और अलाउद्दीन के बीच में संघर्ष होने का पता हमें रत्नप्रभ सूरी के तीर्थ कल्प से भी पता चलता है। और इस संघर्ष का सेनानायक अलाउद्दीन का छोटा भाई उलुग खां, उलुग खां, इससे युद्ध हुआ था। किसका? समर सिंह का और उलुग खां का। समर सिंह के दो पुत्र होंगे, कुंभकर्ण और रतन सिंह रावल। कुंभकर्ण नेपाल में जाकर अपने वंश की स्थापना करेंगे। विदेश में जाकर स्थापना करने वाले अपने वंश की एकमात्र राजा कुंभकर्ण। कुंभकर्ण इन्होंने क्या किया था? इन्होंने नेपाल में जाकर अपने वंश की स्थापना की थी। और किसी भी वंश से विदेश में जाकर स्थापना करने का प्रमाण आपको इतिहास में नहीं मिलता है सिवाय कुंभकर्ण के। समर सिंह के टाइम पीरियड में एक बात ये भी हुई थी कि समर सिंह ने खिलजी का ये जो सेनापति था उलूग खां, ये जब इस रास्ते से जा रहा था मेवाड़ की बाउंड्री क्रॉस करके गुजरात, तब इनसे क्या किया था? शुल्क लिया था। भाई हमारे सेना, आपकी सेना जो है वो हमारे राज्य से गुजरेगी तो हम शुल्क तो लेंगे नहीं लेंगे, टैक्स लेंगे नहीं लेंगे। बस इसी बात का गुस्सा था किसको? अलाउद्दीन खिलजी को, यानी कि एके को। आगे हम पढ़ेंगे इनके पुत्र रावल सिंह जी के बारे में, सॉरी रावल रतन सिंह जी के बारे में, और पढ़ेंगे मेवाड़ का पहला साका।
मेवाड़ का पहला साका पढ़ेंगे हम लोग कब? रावल सतन रतन सिंह जी के बारे में, लेकिन अगले वीडियो में। अभी तक का हमारा वीडियो यहीं तक है। रावल रतन सिंह जी पर अलग से वीडियो बनेगा, क्योंकि मेवाड़ का पहला साका हो रहा है तो अपने आप में स्पेशल होगा। ठीक, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। Good day.